आठ मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। महिलाओं की आर्थिक और सामाजिक राजनीतिक जो चीज़ें हैं उनको एक उत्सव के रूप में मनाया जा, जाने वाला दिन है। इस पर ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ राज्य मंत्री rekha aarya जी मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं कि क्या कुछ इस बार खास रहने वाला है उत्तराखंड में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। स्वागत है मैम आपका सबसे पहले।
धन्यवाद।
मैम इस बार अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस में क्या कुछ रहेगा खास महिलाओं के लिए खास तौर पर?
देखिए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस अपने आप में ऐतिहासिक दिवस है और इस दिवस की खासियत इस बा, इस बात से और बढ़ जाती है कि इस दिन आ, पूरे प्रदेश भर में जो है महिलाओं की अब तक में वैदिक काल से लेके अब तक में क्या क्या महिलाओं ने प्रगति करी है उसकी एक समीक्षा की जाती है। साथ साथ में आ, हर क्षेत्र में अच्छा कार्य करने वाली महिलाओं को प्रोत्साहित किया जाता है, सम्मानित किया जा किया जाता है। उत्तराखंड के परिवेश में यदि मैं बात करती हूँ तो मैंने कोशिश करी है कि अब की बार में महिलाएँ अपने परिधान को लेकर जो उत्तराखंडी परिधान है, जो कि कुमाऊं और गढ़वाल का परिधान है, उसको लेकर एक प्रतियोगिता कार्यक्रम जो है वो किया जाए, जिसके माध्यम से अपनी संस्कृति की ओर लौटना और साथ साथ में अपनी संस्कृति से जुड़ना और साथ साथ में हर पीढ़ी की बालिका से लेकर महिला तक या आमा तक उससे जुड़ पाएँ और अपनी यादों को संजो पाएँ और आगे उसको वो बनी रहे, वो सारी व्यवस्थाएँ या परिधान बने रहे, उसके लिए प्रेरित करने के संदर्भ जो है एक प्रोग्राम हम लोग आयोजित कर रहे हैं, जिसमें हम तेरह जनपदों से हम बालिकाओं से लेकर महिलाओं तक को हम लोग आमंत्रित कर रहे हैं और जिसमें हमारे अपनी संस्कृति को जानने वाले हमारे ऐसे जजेस भी रहेंगे जिनके माध्यम से अच्छे परिधान को या जिन्होंने सही मायने में कुमाऊनी और गढ़वाली परिधान का प्रेजेंटेशन किया हो, ऐसी बालिकाओं को, ऐसी युवतियों को जो है वो सम्मानित करने का काम जो है वो किया जाएगा। और उसमें इकतीस हज़ार की धनराशि प्रथम पुरस्कार है, द्वितीय इक्कीस हज़ार की धनराशि का द्वितीय पुरस्कार है और तृतीय जो है तृतीय जो है वो आपकी ग्यारह हज़ार रुपये की धनराशि का जो है वो तृतीय पुरस्कार है, जो कि अपने आप में मैं समझती हूँ कि अपने परिधान को पहनना और उसको आगे बढ़ावा देने के लिए बहुत कुछ कहेगा। और इसके साथ साथ में मैं भी उस कार्यक्रम में प्रतिभाग कर रही हूँ ताकि परिधान को लेकर लोगों में या महिलाओं में जानकारी और उसकी जो उत्साह या उसकी प्रोत्साहना जो की जानी चाहिए वो करने की मेरी कोशिश रहेगी। निश्चित रूप से इससे महिलाओं में उत्साह बढ़ेगा और परिधान को लेकर हर शुभ अवसर पर जो है महिलाएँ इसको धारण करने का काम करेंगे।
आप समय समय पे कई बार महिलाओं के बीच से जुड़ी हुई हैं, कई बार उनके बीच गई हैं। इस समय हम उत्तराखंड की अगर बात करें तो उत्तराखंड में क्या स्थिति महिलाओं की है, किस दिशा में इस समय महिलाएँ?
देखिए, मैं समझती हूँ कि उत्तराखंड की महिलाएँ मानसिक रूप से और बहुत सशक्त है। आर्थिक रूप से मैं कह सकती हूँ कि अब स्वावलंबन की ओर बढ़ रही हैं। पहले की तुलना में महिलाएँ अब स्वरोजगार के दृष्टिकोण में बढ़ी हैं। पहले की तुलना में महिलाएँ अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हुई हैं। पहले की तुलना में महिलाएँ अब ज़्यादा आत्मनिर्भर बनी हैं और पहले की तुलना में महिलाएँ जो है, मैं कह सकती हूँ कि अब ऐसा कोई क्षेत्र नहीं रहा, न जल में ऐसा कोई क्षेत्र रहा, न थल ऐसा कोई क्षेत्र रहा, न नभ ऐसा कोई क्षेत्र रहा जहाँ महिलाओं ने अपनी उपस्थिति दर्ज ना की हो। तो मैं समझती हूँ कि महिलाएँ लगातार जो है आगे बढ़ने का काम कर रही हैं और विशेषकर उत्तराखंड में तो मैं कहूँगी कि महिलाएँ विषम परिस्थितियों में भी कैसे जिया जाता है वो उत्तराखंड की महिलाओं से सीखना चाहिए, देश की महिलाओं ने, मैं ये भी कह सकती हूँ। और मेरा मानना है कि आज जो जिन उपलब्धियों को उत्तराखंड की महिलाओं ने हासिल किया है, मैं समझती हूँ कि उन उपलब्धियाँ, वो उपलब्धियाँ आज जो है वो गिनती में है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि ये अनगिनत में ये गिनती में आए। तो मेरी शुभकामनाएँ भी हैं और मेरा ये संदेश भी रहता है कि हम लोग अधिक से अधिक महिलाएँ एक दूसरे को प्रोत्साहित करते हुए समाज महिलाओं को समान अवसर देते हुए उनको आगे बढ़ाने का काम करें, क्योंकि वही समाज उन्नति कर सकता है जिस समाज में महिलाओं को सम्मान मिलता है और सपोर्ट मिलता है, तो वही समाज आगे भी बढ़ पाता है।
महिलाओं को स्वरोजगार से भी जोड़ने का काम किया जाएगा।
देखिए, निश्चित रूप से माननीय मुख्यमंत्री जी ने तो अभी तक में एक सबसे बड़ा प्रयास जो कि अब तक में कोई सरकारें नहीं कर पाई हैं, वो ये है कि महिलाओं को अपने पति के संपत्ति में सह खातेदार बनाना। मैं समझती हूँ कि ये बहुत बड़ा फैसला है जो कि महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त करने की दिशा में एक मजबूत पहल है। और उत्तराखंड की महिलाएँ इस तरीके के निर्णय की अपेक्षा शायद उन्होंने कभी सोची नहीं होगी, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी ने वो कर दिखाया है, कैबिनेट ने वो कर दिखाया है, भाजपा की सरकार ने वो कर दिखाया है। मुझे बेहद खुशी है, महिलाएँ जो है और आत्मनिर्भर बनेंगी और उसके आधार पर वो अपने किसी भी प्रकार के रोजगार करने के लिए अब उन्हें किसी बैंक में गारंटर या अन्य चीज़ों का मुँह नहीं ताकना पड़ेगा, वो स्वयं में स्वावलंबी और सशक्त होंगी।
तो ये थे हमारे साथ बातचीत करने के लिए सिर्फ rekha aarya जी, जिनका सीधे तौर पे कहना था कि महिलाओं को सशक्त करने के लिए तमाम तमाम जो सरकारी की योजनाएँ हैं उनको दी जा रही हैं।
हाँ।
साथ ही साथ महिलाओं को इस समय ट्रेडिशनल की तरफ जोड़ने की भी उन्होंने बात कही है।
कौन सा डायरेक्टर? अच्छा
अपने सहयोगी सतीश कोठारी के साथ हरीश कनेरा, Samay Sakshya, देहरादून।
ठीक है, चलो जब थोड़ी देर में कर लेना।